Hello friends and welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं काफी ज्यादा एक्साइटेड हूं क्योंकि आज की इस वीडियो के अंदर हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं अपने चैनल पर पहली बार Plane. तो ये जो Plane है वो है Zy530pro, जिसके अंदर आपको 2.4 गीगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी मिलती है। और भैया जी ये जो Plane है ना काफी अच्छी रेंज के साथ में आता है, मतलब इसको फ्लाई करते टाइम आपको बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। बाकी ये जो Plane है मैंने बाय किया है daddydrone.in website से। यहाँ पर आपको वेबसाइट का दिख रहा होगा लिखा हुआ, बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वेबसाइट का लिंक भी दे दूंगा जहां से आप डायरेक्टली इस वाले Plane को बाय कर सकते हो। बाकी ये जो Plane है पीछे में देख लीजिए रेड कलर में भी आता है, मतलब काफी कलर आपको इसके अंदर मिल जाते हैं जैसे कि आप यहाँ पर देख ही सकते हो। बाकी चलो फटाफट क्या करता हूं, इसकी करता हूं अनबॉक्सिंग। तो भैया जी यहां पर आप देख लीजिए हमारा जो Plane है लगभग हो चुका है अनबॉक्स। से पहले देखने को मिलती है इसकी यूजर गाइड। तो देखो मेरे को भी ये पढ़नी पड़ेगी क्योंकि कभी मैंने Plane फ्लाई नहीं किया है, तो पहली बार ही हम Plane की अनबॉक्सिंग कर रहे हैं तो मेरे को भी ये पढ़नी पड़ेगी, तो मैं इसे बाद में पढ़ूंगा। कि अभी क्या करते हैं, सारी चीजों को बॉक्स के बाहर निकाल लेता हूं। ये रहा हमारा Plane, ये रहा इसका Remote control. तो भैया जी ये है इसका एक्सेसरीज वाला पाउच। अब इसके साथ आपको क्या क्या एक्सेसरीज मिलती हैं वो भी देख ही लेते हैं। तो देखो सबसे पहले तो आपको ये कैप मिलती है जो कि आपको Plane के फ्रंट वाले फेस पे लगानी है, जिससे कहीं भी टकराएगा ना तो इसको कोई डैमेज वगैरह नहीं होगा। पर ये जो है Plane के ऊपर लगेंगे यहाँ पर, यहाँ पे की साइड में, ठीक है, कोई नहीं, कोई बाद में लगा दूंगा। तो ये है Plane की बैटरी को चार्ज करने के लिए एक USB वाला चार्जर, जिससे कि आपकी Plane की बैटरी चार्ज होगी। यहाँ पर आप देख लीजिए दो प्रोटेक्टिंग रिंग मिलती हैं जो कि आपकी जो Plane की प्रोपेलर्स है ना उनको प्रोटेक्ट करेंगी। पाउच के अंदर आपको Plane के लिए प्रोपेलर्स मिलती हैं, उसी के साथ Plane के जो लेग्स हैं यानी कि जो व्हील्स हैं वो मिलते हैं। तो देख लीजिए ये आपके व्हील्स हैं और ये आपकी दो प्रोपेलर एक्स्ट्रा में। पर ये है इस Plane का Remote control. अब मैंने भी कभी भाई Plane को फ्लाई नहीं किया है, I hope के इससे एक्सेलरेट करेंगे हम, इससे लेफ्ट राइट और आगे तो होता नहीं हो, लेफ्ट राइट मुड़ेगा और एक्सेलरेट होगा, मतलब बहुत तेजी में फ्लाई करेगा आगे की तरफ, ठीक है। उसी के साथ यहाँ पर ये है इसका सेल कंपार्टमेंट, जिसके अंदर आपको 4 AA cell डालनी पड़ेंगी। रिमोट के अंदर मैं सेल वगैरह सब कुछ डाल चुका हूं। बाकी ये वाले बटन क्या काम करेंगे वो यूजर गाइड में पता लगेगा, ठीक है, उसको मैं पढ़ लूंगा तब जाके मैं इसको फ्लाई करूंगा। बाकी चलिए अभी क्या करते हैं, इन सारी चीजों को ना Plane के ऊपर इंस्टॉल करते हैं। जैसे कि ये हो गया ये वाला पार्ट, ये I hope कि यहां पर ही जाएगा, ठीक है, और ये वाला यहां पे लगाते हैं, ये देखो, ठीक है। अभी अपना Plane जो है थोड़ा सा बड़ा सा दिख रहा है, ठीक है। अभी क्या करते हैं, Plane में ना ये व्हील्स वगैरह लगाते हैं, इसके पहिए। तो ये भाई यहां पे लगेगा, ठीक है, देखो ये इसकी कैप लग गई। जब कहीं भी टकरा, अब ये कहीं पे भी टकराएगा ना तो डैमेज नहीं होगा ज़्यादा। बाकी यहाँ पर Plane के अंदर बैटरी रखी गई है, इसका बैटरी कंपार्टमेंट है। उसी के साथ यहाँ पर ये Plane के अंदर ऑन ऑफ के लिए बटन है। तो चलिए फटाफट करते हैं इसको ऑन। तो ऑन करने के बाद ना Plane के ऊपर में नीचे में भाई सब में लाइट जलना स्टार्ट हो गई है। कितना ज़्यादा मस्त लग रहा है। तो चलिए अभी रिमोट को भी ऑन करता हूँ। हाँ अभी कनेक्ट हो गया है ये भाई साहब। ठीक है, चलो फटाफट ग्राउंड में चलते हैं, फ्लाई करते हैं। तो बाकी गाइस Plane उड़ाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा है सच में यार। मैंने इतने सारे ड्रोन फ्लाई किए हैं, हेलीकॉप्टर फ्लाई करता हूँ, लेकिन यार इसका जो मज़ा है ना वो एकदम आउटस्टैंडिंग है। और सबसे बढ़िया बात तो मुझे ये लगी है कि मतलब ये देख रहे हो, मतलब हवा चल रही है ग्राउंड में, उसके बावजूद भी भैया बहुत अच्छे तरीके से फ्लाई कर रहा है। और हालांकि इतना अच्छा मेरे से फ्लाई करना नहीं आता है, लेकिन फिर भी जब मैं इसे फ्लाई कर रहा हूँ ना एक अलग ही मज़ा आ रहा है, टोटली मज़ा आ रहा है मेरे को तो। और इसकी बैटरी जो है बाकी ड्रोन के मुकाबले और हेलीकॉप्टर्स के मुकाबले कुछ ज़्यादा चलती है, क्योंकि इसमें सिर्फ दो ही प्रोपेलर्स हैं। उसी के साथ आप इसको जब थ्रो करते हैं तो उस तरीके से भी आप इसको आराम से फ्लाई करवा सकते हैं। तो भैया जी अगर आपको ये बाय करना रहेगा तो daddydrone.in website से आप इसको बाय कर सकते हो। वहाँ पे जो है ये आपको अच्छे रेट्स में प्रोवाइड किया जा रहा है। ठीक है, वेबसाइट का लिंक और बाय लिंक मैंने दोनों वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर डाल दिए हैं। तो बाकी दोस्तों आपको ये Plane कैसा लगा प्लीज़ यार कमेंट करके बताओ। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दो।